द्राइथ by ऐ comigo जाहिंद मैनेति न्युकोडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल मीशनें नियूटूबिटा शेंजे में लिशनें चीग मैं आप सभी फ्यूचर में बने वाले सोजक्रॉष को फ्यूट पि लिशर में बनेवाले ओफिसर्स को मेरा सलुट देखे का मिशन एंसी ने आप लोगों के लिए 60 डेज एंसीज मास्ट को उसके एक बैच लाई है और इसका जो बैच है वो आट जुन 2020 से स्टार्ट हो चुका है और इसकी बैच टामिंग यहां डेली रात को आट बजे लायो पढ़ाते हैं ठीक है बच्चे पुराने भाई वो मुझे कमेंड करें चाट बॉक्स में बता एक कौन-कौन आज की क्लास में प्रेजेंट है आज कौन-कौन क्लास में आया है और कौन-कौन लेट आ रहे वाई कल से लेट नहीं आना है आप से भी को बिल्कुल टाइम पे आते जाओ पढ़ते ज कि यूंट को अब चानल को सब्सक्राइब करके बेल आकन को प्रेस चल alltså ऑगे चल को अपको आपको नोटिफिकेशन घृट्स नहीं आगे की चली अगर अब और दिक ये लेना चाहते हो तो बिल्कुल आपसभी को एना डेली क्लस्स को आना बहुत ज़रूरी है आगे बढ़ते देगे स्क्रिन के उपर आपके एक वर्दी दिखाय दे रही है हरकिस के एक ड्रीम होता है यह सपना होता इस वर्दी को पाना अगर आप एक NCC कैड़ेट हो तो बिलकुल आप इस वर्दी को पास सकते हो उसके लिए दो चीज़े आपके पास होना बहुत इसके लिए मैं आपके help करूँगा हमेशा वीडियोस बनाऊंगा आप सभी को इसको देखना है और आपका बी और सी साइटिफिकेट का एक्जाम अच्छे ग्रेट से पास करना है आप सभी को मैं इस वर्दी में देखना चाहता हूँ चाहिए गर आप इस वर्दी को पाना करना है आपको आपके notebook में लिखना है ठीक है अगर आप notebook में लिखोगे तो आगे चल कि उसका benefit यह होगा आप लोगों को जब आपका जो paper होगा ना paper के समय जब आपको revision करना होगा ना revision के time के समय जो है आपको यह आपने अगर अभी लिखा है तो यह आपको बहुत helpful होगा तो दीक है आज का जो हमारा जो day कितवा डे कौन सा डे आज का हमारा तो दे वह 41 वा डे है ठीक है 41 वा डे अगर आप मैंसे बहुत सारे बच्चेस को जनवरी और सप्टेंबर नमबर डिसम्बर जनवरी में देख रहे तो अगर आप सभी को अगर पूरी वीडियो देखना पूरी वीडियो देखना है इससे पहले कि तो आप मेरे चानल पर जाओ उसमें प्लेलिस्ट में जाओ उसमें आप सभी के क्वेशन का आंसर आप सभी को देना है उसके लिए आपके पास उस एक्जाम को सही तरह से सौल करके आओगे क्योंकि आपके पास टाइम मैनेजमेंट आपको पहले से पता होगा ठीक है चलिए बिल्कुल स्टार्ट करेंगे अगर आप सभी लोग तैयार हो तो एक बार लाइक करतो हो ठीक है पहला कोशन आपके सामने आ चुका है आप चलो इसका एंसर आपको आपके नोटबुक में लिखना है योस टाइम स्टार्ट नाओ स्टार्थ कर दो कर दो कर दो कर दो कि ओके टाइम आप सभी एडेट्स टाइम-प्यातु बहुत बढ़िया के जिन्नों इसका आंसर नोट्बूक में लिखा है बहुत बढ़िया जिन्नों इसका चैड़ बॉक्स में दिया है वो भी बढ़िया के भीthing तो इसका आंसर अभी देखंगे देखेंगे हम सुनो साइकल अभियान पहले है क्या तो देखेंगे यह एडवेंचर एक्टिविटीज में आपको जो है वह साइकल अभियान आपको एक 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 टूर्फिटीज के जरीया आपको इसको यूज़ करना पड़ता है ठीक है यह आ होता है कि अब देखो यार क्या होता है कि आप सब पचास साथ क्याड़ेट होते हैं ठीक है पचास साथ क्याड़ेट को साइकल सभी के पास साइकल होती है और उन साइकल चलाते हुए उनको जो है ना पचास किलोमीटर साथ किलोमीटर बिस किलोमीटर ऐसा जाना होता है ठी अगर वो जाते हैं तो बिल्कुल साइकल लेका परियतक स्थल को देखना अगर उसके वंधियासी के वर बता है वह परियोत अगाड़ी और अपके सिर्फ साइकल से आघेंगे वो सभी आपका एक cadets का group है, आपके 50-60 cadets का, आप उन सभी के साथ जो है, आप धार्मिक स्थाल देखने जा रहे हो, एतियासी के वह परियतक स्थाल, historical places देखने जा रहे हो, ठीक है, पिकनीक places देखने कुछ आ रहे हो, ठीक है, इसके अदमे cadets के अंदर आत्म विशास अब मान लो, आप 50 cadets हो, तो बिलकुल यार, 50 लोग जब आप cycle पे जा रहे हो, तो बिलकुल आपके अंदर का confidence है, वो बढ़ेगा न, क्योंकि आप एक दूसरे के support में होते हो, सभी लोग बाते करते हो, सभी लोग cycle चलाते हो, जाते हो, तो क्या होता है, ग्रूप का माहल ठीक है, सभी इसमें, तो इसमें क्या होता है, एक आत्मे विश्वास सभी का बढ़ता है, जो क्या बात भी नहीं करता है, वो ग्रूप में क्या करता है, अटमेटिकल बात करना start कर दीता है, तो इससे क्या होता है, कि उसके अंदर आत्मे विश्वास, self confidence का development भी होता है, क्या होता है, तो इससे क्या होता है, उससे क्या होता है, फिर आप उन चीज़ों को आप सही तरह से समझ लेते हो, आप जो है न बिल्कुल आपके अंदर लीडर्शिप की quality जो होता है, तो इसलिए cycle अभियान का एक उद्देश है, कि आपको एक लीडर बनाना भी cycle अभिया तथा जोखिम उठाने की शमता का विकास, बिल्कुल देखो आपको बहुत दूर जाना है, अब मानलो आपने स्टार्ट किया है, आपको जाना है 100 km, ठीक है, 100 km जाना है, cycle चलाते हुए, आप 0 km पर अभिया हो, तो यहां से आप इतना दूर जाओगे, 100 km एक दिन में, तो बिल्कुल इसमें क्या एक जोखिम है, ठीक है, इसमें क्या रिस्क है, उतना दूर जाएंगे, तो पहर दुखेंगे, यह होगा, वो होगा, ठीक है, तो इसमें आप जोखिम भी उठा रहे हो, ठीक है, तो ही तो आप तब तक आप, तभी तो आप इसको 100 km को पार कर रहे हो हो यही एक आपको cycle दबिया सिकाता है इस में क्या होता है कि आप risk लेने के लिए तियार हो आप तो भी zero पे उ, आपको जा न viewers 100 km, लेकिन तो भी आप सभी मिल के, सभी मिल जुलकर आपके संद teve 100 km जाते हो इससे क्या होता है आप जोखी मंठाने की शम्ता भी आपके अंदर ये quality develop होती है और आगे चरके आप आपके life में जो एने एक risk लेना भी आप पसंद करते हो ठीके यही जो quality है आपके अंदर आपको develop कराती है फिर एक बार ये question important है इसको आपके notebook में लिख लो धार्मिक्स तलो को देखना के अंदर आत्म विश्वास बढ़ाना लीडर्शिप शमता का विकास करना भातुरूत वत्ता जोखी मुटानी की शमता का विकास करना ये सब कुछ point जो है वह cycle अभियान का उद्देश है इसके बारे में आप सभी को पतावना बहुत ज़रूरी है तो चलिए आई होब कि आपको वीडियो समझ में आयोगा जितने भी बच्चा अभी लाइव देख रहे बहुत बढ़िया स्वागत यार उनका आप इतने देर तक बने हो ठीक है बिलकुल मिलेंगे कल एक नए वीडियो के साथ नए कोशिन के साथ पिए जन्नों ने अभी तक चानल को सब्सक्राईब नएक आउँ किया उस्प्सक्राईब कर दो जिन्हें वीडियो को लाइक नेएक कर दो चलो आपका किम्ते से मैं निकालकर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया मिलता हो दोस्तो अगले वीडियो में जाहें तूंदे मात्राम